हलो बच्चों मैं आपके हिंदी की टीचर सावेत्री शिर्वास्तों आज मैं आपको हिंदी ग्रमर में चेप्टर 13 वाकिश शोधन पढ़ाने जा रहे हूं बच्चों बात काते समय हम कई बार ऐसे शब्दों या वाक्यों का प्रयोग करते हैं जो व्याकण की द्रिस्टी से अशुद्ध होते हैं और बच्चों इन अशुद्धियों के कई कारण होते हैं जैसे स्वल्ट तथा देंजंग का गलत उचाण करना व्याकन के नियमों की जानकारी न होना तथा भाषा परिस्थान ये बोली का प्रभा होना बच्चों इन अशुद्धियों को व्याकन के नियमों के अनुसार नहीं कैसे दूर किया जा सकता है इस पार्थ में आपको यही बताया गया है तो आए सबसे पहले हम समझते हैं कि भाशा में जो अशुधियां होती है उनको कितने भागों में बाता दिया जैसे पहला है पद रचना संबंदी अशुधियां दूसरा पद बंद संबंदी और चौथा है शब्दार्थ संबंधि अशुष्धिया अब इनको एक एक करके हम विस्तार में अध्यन करते हैं जैसे पद्रचन संबंधि अशुष्धिया इसमें पहली गलती हम इकारांत और इकारांत में करते हैं जैसे इकारांत के शब्द जब उनका बहवचन बनाया जाता है तो वो इकारांत हो जाते हैं जैसे इकारांत शब्द है दवाई इसको जब बहवचन बनाया जाता है तो यह दवाईया हो जाता है यानि बड़ी इ छोटी इ में परवर्तित हो जाता है इसी प्रकास से दूसरा शब्द है जोपड़ी इसका जब बहुचन बनाए जाएगा तो ये जोपड़िया हो जाता है यानि इकारांत बदल करके इकारांत में आ जाता है इसी प्रकार से आकारांत पुलिंग शब्द के जब बहुचन बना जाते हैं तो शब्द के अंत में उन लग जाता है यसे लड लड़कों ओर एकर रांत और इग रांत में बहुचन अगा आग जाता है तो शब्ध के अगर न्त में यो योओ लएता है उसाल टाएं तो शब्द बनता है मयंज़ा इसी प्रकार से भाषा में कुछ शब्दों का प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है जैसे आदेश, हस्ताक्षर, प्राण, आदि एक बचन में इनका प्रयोग अशुद्ध माना जाता है जैसे इस संबन में आदेश दे दिये गये हैं, हस्ताक्षर, हस्ताक्षर कर दिये ग जाता है बहन जी आरही नेकिन यसका जब शुद्ध Rap ऊगा वहोगा को तो जाता है कि भाग सुन्हीं आप जाता है bir यह लेकिन कि जब स्वेए yachat बत्तु नाया चुनिवागी देखागा जनाएं तेरे को इससे क्या तो इस तरह कर शुद्धियां की जाती है इसे मेरे को जाना है लेगे इसका शुद्ध भाषा होगा मुझे जाना है तेरे को इससे क्या मतलब तुझे इससे क्या मतलब या तुम्हें इससे क्या मतलब मेरे को इस्थान पर मुझे और हमारे को के इस्थान पर हमें का प्रयोग किया जाना चाहिए अगला आता है कारक संबंधिय शुद्धिया जैसे संग्याओं के गरत कारकिय रूपों में या परसरगों के प्रयोग से भी कई वाक्य अशुद्ध हो जाते हैं जैसे एक वाक्य है मैं तुम और वो साथ जाएंगे इसमें करकिये अशुद्धी है इसका शुद्ध वाक्य बनेगा तुम वो और मैं साथ जाएंगे इसलिए तरह से दुसरा वाकिय है मैं और तुम मिलकर पढ़ेंगे इसका स्ष्थद वाकिय बनेगा तुम और मैं मिलकर पढ़ेंगे बच्चों दूसरी प्रकार के अशुद्धिया आती है बद बन्द रचना संबंधी अशुद्धिया इसमें पहला है विशेश और विशेश के प्रयोग के करण आने वाले अशुद्धिया इसको एक्जम्पिल की दरा समझाये गिया है उधान की दरा समझाये गिया है जैसे यहां शुद्ध सर्सों का तेल मिलता है लेकिन इसका शुद्ध वाक होगा यहां सर्सों का शुद्ध तेल मिलता है इसी प्रकार से एक सेव की पेटी ला दीजिए लेकिन इसका शुद्ध वाक बनेगा सेव की एक पेटी ला दीजिए दूसरा है पदबंद संबंधी जैसे उपाय शब्द के साथ लेना नहीं होता है उपाय करना होता है घर किसी के घर जाने को हम पधारना नहीं बोलते हैं घर आना या जाना कहते हैं धन्यवाद करना नहीं होता है धन्यवाद देना होता है जैसे सरकार इस सम्मन्द में उपाय ले रही है ना कहकर कहा जाएगा कि सरकार इस सम्मन्द में उपाय कर रही है कल मैं आपके घर पधारूंगा ये ना कहकर कहा जाएगा कल मैं आपके घर आऊंगा इसी प्रकार से मैंने आपका धन्यवाद किया था यह वाकिन नहीं प्रयोग किया जाएगा, कहा जाएगा कि मैंने आपको धन्यवाद दिया था, इसी प्रकार से हिंदी के अन्यमित क्रियाओं से संबंधिन अशुद्धिया, क्रिया शब्च जैसे होते हैं, जाना, लेना, देना, पीना, करना, इस तरह के, इन में यह अन्यमि जबकि इसका अशुद्ध वाकि बनेगा, उसने मेरा काम नहीं किया, आप उनसे बात करिये, जबकि इसका उचित प्रयोग होगा, आप उनसे बात कीजिए, अगला है क्रिया विशेश और संबंधिन अशुद्धिया, इसमें क्रिया विशेश तथा निपास संबंधिन मत बैठो, उसके पास केवल मातर 50 रुपए हैं, अब बचों केवल और मातर का अर्थ एक ही होता है, चाहे आप केवल का प्रयोग कीजिए, चाहे आप मातर का प्रयोग कीजिए, जिसका सही वाक्य बनेगा, उसके पास केवल 50 रुपए हैं, वो हमारी बात अवश्य ही मानेग इसका अशुद्ध वाक्य बनेगा, वो हमारी बात अवश्य मान लेगा वाक्य रश्ना संबंधी अशुद्धिया वाक्य में जब विभिन पदों में तरक संगत निकटता होनी चाहिए जैसे चाकू बच्चों को नहीं देना चाहिए जबकि इसका शुद्ध वाक्य होगा, बच्चों को चाकू नहीं देना चाहिए यहाँ पर बच्चे जो है वो करता है और चाकू अबजेक्ट है, कर्म है महात्मा गांधी को देश हमेशा याद रखेगा अब यहाँ पर करता को पहले ले आए गया है देश महात्मा गांधी को हमेशा याद रखेगा अगला है शब्दार्थ संबंधी अशुद्धियां बच्चों, एक शब्द के परियावाची होते हैं कई परियावाची होते हैं लेकिन उन सभी का प्रयोग अलग-अलग तरीके से किया जाता है जैसे मुझे पीने के लिए नीर दीजिए अब आप कह सकते हैं कि नीर का मतलब भी तो पानी ही होता है लेकिन नहीं, यहाँ पर नीर कप्रोग नहीं किया जाएगा मुझे पीने के लिए जल दीजिए या मुझे पीने के लिए पानी दीजिए इसी प्रकार से गंदे जल में कमल नहीं खिलते फिर आपके मन में प्रश्ण उटरा होगा कि जल और पानी में क्या अंतर है यह नहीं गंदे जल में नहीं होगा गंदे पानी में कमल नहीं खिलते कई बार एक ही अर्थ वाले दो शबतों का अनावशक रूप से प्रोयोग कर दिया जाता है जिससे भाषा में अशुर्थिया जाती है जैसे दिल्ली में देखने योग कई दरशनिय स्थल है ध्यान देने योग बात है बच्चो margin देखने योग्य और दर्शनिय का एक ही यहत होता है इसको हम शुद रूप में ऐसे वह सकते हैं जिसे दिल्ली में कई दर्शनिय स्थल है या हम कह सकते हैं कि दिल्ली में देखने योग्य स्थल है देखने योग स्थल है इसी प्रकार से हमें अपना काम खुद स्वयम करना चाहिए इसका शुद्धवा क्यों होगा हमें अपना काम खुद करना चाहिए या हमें अपना काम स्वयम करना चाहिए तो देखा बच्चों हमारी भाषा में अशुद्धियां क्यों आ जाती हैं क्योंकि हमें व्याकरण के नियमों की जानकारी नहीं होती है जब इन चीजों की जानकारी हम गहराई से कर लेते हैं तो हम कभी भी अशुद भाशा का प्रयोग नहीं कर सकते हैं धन्यवाद